नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री Udyami Yojana के अंतर्गत पूछे जाने वाले सवाल की जानकारी यहां से पाएं। Bihar के जिलों में बढ़ रहा वायु प्रदूषण। शिक्षक भर्ती रिजल्ट को लेकर BPSC कार्यालय के बाहर भारी हंगामा। इंडिया के सीट शेयरिंग की टाइमिंग तय। पाक खिलाड़ियों के फिटनेस पर भड़के वसीम अकरम। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में मछली पालन करने के लिए सरकार की इस योजना का उठाए लाभ। Bihar सरकार की ओर से किसानों और मछली पालन करने वालों के लिए एक योजना चलाई जा रही है, जिसका नाम जलाशय मात्स्यिकी विकास योजना है। बता दें कि इस योजना के तहत सरकार की ओर से किसानों और मछली पालकों को सत्तर फीसदी तक अनुदान उपलब्ध करवाया जाता है। हालांकि इस योजना का लाभ पाने के लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक Bihar का स्थायी निवासी होना चाहिए और साथ ही किसानों के पास अधिकतम एक एकड़ और न्यूनतम शून्य दशमलव चार एकड़ खुद की या लीज की जमीन होनी चाहिए। वहीं वे लोग जो इस योजना का लाभ उठाने के इच्छुक है, वे आधिकारिक website H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash A H T slash citizen home slash H T M L पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। Bihar में Dengue के 250 नए मामले आए सामने। Bihar में Dengue के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि बीते 24 घंटे में प्रदेश से 250 Dengue के नए मामले सामने आए हैं, जिसमें से सबसे ज्यादा 155 Bihar की राजधानी पटना से हैं। बता दें कि अब तक प्रदेश में Dengue के मामलों की संख्या तेरह हजार चार सौ इक्यासी हो गई है। इसमें अकेले पटना में छह हजार निन्यानवे Dengue मरीज हैं। वहीं प्रदेश में अक्टूबर महीने में Dengue के छह हजार सात सौ छियालीस मामले मिले हैं। बता दें कि प्रदेश में पटना के अलावा भागलपुर, सारण, मुजफ्फरपुर, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुंगेर, वैशाली जैसे जिले भी Dengue से प्रभावित हैं। वहीं प्रदेश के 12 मेडिकल कॉलेज अस्पताल में कुल दो सौ बासठ एडमिट मरीजों का इलाज चल रहा है। Bihar के जिलों में बढ़ रहा वायु प्रदूषण। Bihar के मौसम ने एक बार फिर से करवट ले ली है। प्रदेश में अब लोगों को सुबह और शाम कई जिलों में थोड़ी सिहरन महसूस हो रही। वहीं अब Bihar में वायु प्रदूषण भी बढ़ने लगा है। Bihar की राजधानी पटना व पूर्णिया समेत कई जिलों में एयर क्वालिटी इंडेक्स यानी कि ए क्यू आई लेवल खराब स्थिति में पहुंच गया है। बता दें कि पटना के समनपुरा इलाका सबसे अधिक प्रदूषित पाया गया, जहां ए क्यू आई करीब दो सौ था। वहीं आज बुधवार की सुबह पूर्णिया का ए क्यू आई दो सौ के ऊपर रहा। केंद्रीय प्रदूषण बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जानकारी देते हुए बताया गया है कि Bihar के गया, आरा, भागलपुर व मुजफ्फरपुर समेत अन्य कई जिलों में ए क्यू आई सौ से दो सौ के बीच दर्ज किया गया है। मुख्यमंत्री Udyami Yojana के अंतर्गत पूछे जाने वाले सवाल की जानकारी यहां से पाएं। Bihar सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा IPRD पर एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि मुख्यमंत्री Udyami Yojana के अंतर्गत अक्सर पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण सवाल के जवाब क्या होते हैं, जिसके तहत सबसे पहला सवाल यह है कि योजना के अंतर्गत चयन होने के बाद राशि कितने दिनों के अंदर आवेदक को दिया जाता है, जिसके जवाब है तीन महीने के अंदर। वहीं दूसरा सवाल यह है कि युवाओं को पांच लाख रुपए ऋण का ब्याज का राशि किससे देना पड़ता है, जिसका जवाब है उद्योग विभाग के खाते में जमा करना होता। तीसरा सवाल, उपयोगिता प्रमाण पत्र कब प्राप्त होता है, जिसका जवाब है अनुदान की प्रथम किस्त प्राप्त करने के बाद उसे खर्च का पूरा विवरण वेबसाइट पर अपलोड करने के 60 दिन बाद। वहीं चौथा सवाल है कि स्क्रूटनी क्या है और कब की जाती है, जिसका जवाब है कि आवेदकों के चयन के पश्चात चयनित लोगों के आवश्यक दस्तावेजों जैसे जाति प्रमाण पत्र, बैंक स्टेटमेंट, इंटरमीडिएट या समकक्ष योग्यता प्रमाण पत्र आदि की जांच प्रक्रिया ही स्क्रूटनी है। विस्तृत जानकारी के लिए विभाग के website H T T P S colon slash slash Udyami dot Bihar dot G O V dot in slash project dash list या टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छः दो एक चार पर संपर्क करें। पदाधिकारी और कर्मचारियों के प्रमोशन पर सियासत जारी। एक तरफ जहां नीतीश सरकार की ओर से कर्मचारियों और पदाधिकारियों के प्रमोशन में तेजी से काम हो रहा, तो वहीं दूसरी ओर इस प्रमोशन को भीम आर्मी की ओर से गलत ठहराया जा रहा। बता दें कि भीम आर्मी की ओर से Bihar की राजधानी पटना में एक पोस्टर लगाया गया है, जिस पर लिखा गया है कि बिन आरक्षण का प्रमोशन तुगलकी फरमान है, यह सामाजिक न्याय नहीं तानाशाही है। बता दें कि यह पोस्टर इसलिए लगाया गया है क्योंकि एस सी एस टी के आरक्षण में प्रमोशन का मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में लटका हुआ है और सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले ही प्रमोशन का रास्ता साफ कर दिया गया है। बता दें कि इस पोस्टर में नीतीश कुमार को अहंकारी तो वहीं तेजस्वी यादव को दलित विरोधी बताया गया है। यूपी बीजेपी प्रवक्ता की बेटी का Bihar शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पर आरजेडी का बयान। Bihar में Bihar लोक सेवा आयोग यानी कि BPSC की ओर से एक दशमलव सात लाख पदों के लिए ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा में उत्तर प्रदेश के बीजेपी प्रवक्ता एस एन सिंह की बेटी शिखा सिंह का भी चयन हो गया है और वह टीचर बन गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी खुद बीजेपी प्रवक्ता के द्वारा अपने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कर दी गई है। वहीं अब इस पर Bihar में राजनीति शुरू हो गई है। दरअसल आरजेडी की ओर से अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर बीजेपी प्रवक्ता एस एन सिंह के ट्वीट को शेयर करते हुए लिखा गया है कि हे यूपी बीजेपी के प्रवक्ता, आपकी बेटी का Bihar में निष्पक्ष चयन, समतामूलक राजनीति व समावेशी विकास की पर्याय न्यायप्रिय समाजवादी सरकार के रहनुमा श्री नीतीश कुमार एवं नौकरी रोजगार के मुद्दे को राष्ट्रीय विमर्श बनाने वाले लोकप्रिय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की उच्च सोच व कृपा से हुआ है। भागलपुर के आदर्श आनंद को इस वीडियो ने बनाया था स्टार। Bihar के भागलपुर के आदर्श आनंद एक कलाकार है जो सोशल मीडिया पर काफी फेमस है। उन्होंने बताया कि उनका पहला वीडियो 2011 में ऋतिक रोशन की मिमिक्री से ही वायरल हुआ था, जो उनके दोस्त के यूट्यूब चैनल पर खूब चला था। उन्होंने बताया कि उस समय उनके वीडियो को चार से पाँच लाख हिट मिले थे और उनकी यूट्यूब से पहली कमाई आठ हजार रुपए हुई थी। धीरे धीरे उन्होंने अन्य प्लेटफॉर्म पर भी वीडियो बनाने की शुरुआत कर दी, जिससे उन्हें अच्छी पहचान मिली। वहीं अब इनका हाल में ही एक गाना रिलीज हुआ है जिसका नाम पियर पियर है और यह एक भोजपुरी गाना है। वहीं अब बहुत जल्द ही उनकी एक वेब सीरीज भी आने वाली है। बता दें कि आदर्श आनंद कई टीवी रियलिटी शो में मुख्य किरदार की भूमिका भी निभा चुके हैं।
शिक्षक भर्ती रिजल्ट को लेकर BPSC कार्यालय के बाहर भारी हंगामा। एक तरफ जहां विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं के द्वारा शिक्षक भर्ती रिजल्ट पर सवाल उठाए जा रहे, तो वहीं दूसरी ओर अब इसको लेकर सैकड़ों अभ्यर्थियों के द्वारा Bihar की राजधानी पटना में स्थित BPSC कार्यालय को घेर कर हंगामा किया जा रहा। बता दें कि अभ्यर्थियों के द्वारा रिजल्ट में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए यह मांग की जा रही है कि रिजल्ट में हुई गड़बड़ी की जांच करने के बाद एक बार फिर से रिजल्ट जारी किया जाए। मालूम हो कि अभ्यर्थियों के द्वारा किए जा रहे हंगामे के कारण BPSC कार्यालय के बाहर अफरा तफरी की स्थिति बनी रही। बता दें कि इससे पहले Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा भी शिक्षक भर्ती परीक्षा के रिजल्ट पर यह आरोप लगाते हुए कहा गया था कि शिक्षक बहाली में भी लैंड फॉर जॉब स्कैम की तरह बहुत बड़ा घोटाला हुआ है। पांच राज्यों में विधानसभा चुनावों पर चिराग पासवान का बयान। पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारी शुरू कर दी गई है और साथ ही इस चुनाव को लेकर नेताओं की ओर से अपनी प्रतिक्रियाएं भी दी जा रही। इसी कड़ी में अब लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के द्वारा भी अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि विपक्ष तो दावे करेगा ही, लेकिन जनता किसके पक्ष में है यह देखने वाली बात होगी। वहीं अखिलेश यादव के इंडिया में नाराजगी पर उन्होंने कहा कि यह गठबंधन तो बना ही है महत्वाकांक्षा के लिए, इसमें कोई एक दूसरे के लिए नहीं सोचता है। यह एक ऐसा गठबंधन है जहां पर एक दर्जन से अधिक प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं। उन्होंने कहा कि मुझे पूरा विश्वास है कि पांच राज्यों में होने वाले चुनाव में एनडीए की भारी बहुमत से जीत होगी। सम्राट चौधरी को मिला जेडीयू का जवाब। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा जिस तरह से मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री पर निशाना साधते हुए प्रदेशवासियों को शुभकामनाएं दी गई थी, उस पर अब जेडीयू की ओर से पलटवार किया गया है। दरअसल जेडीयू की ओर से अपने सोशल मीडिया एक्स पर एक वीडियो पोस्ट किया गया है, जिसमें नीतीश कुमार को 2024 के राजनीतिक टाइम बम के रूप में दिखाया गया और प्रधानमंत्री मोदी को रावण। इस पर जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा सम्राट चौधरी पर हमला बोलते हुए कहा गया है कि बीजेपी के लोग फर्जी सनातनी है। नवरात्रि में भी ये लोग सभी तरह के भोजन ग्रहण करते हैं। विजयादशमी के दिन सभी एक दूसरे को बधाई देते हैं, एक दूसरे के लिए कामना करते हैं, लेकिन बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष के द्वारा किसी व्यक्तित्व का नामकरण कर ट्वीट कर दिया गया। ऐसे में अब जेडीयू ने भी उसका सही तरीके से जवाब दे दिया है। बीजेपी का नीतीश तेजस्वी पर तीखा हमला। नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा मुंगेर में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि Bihar में अराजक की स्थिति हो गई है, हर दिन बदमाश लोगों को अपनी गोली का निशाना बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि अब Bihar में जंगल राज नहीं गुंडा राज स्थापित हो गया है। Bihar में अपराधियों के मन से पुलिस का खौफ खत्म हो गया है। यहाँ पूरी तरह से कानून व्यवस्था खत्म हो गई है। अपराधी पर लगाम नहीं लग रहा। सत्ता में बैठे लोग इनके संरक्षक बने हैं। मुंगेर के सांसद अपने आप को सुपर सीएम कहते हैं, क्या उनका मुंगेर के प्रति कोई जिम्मेवारी नहीं है? मुंगेर में Dengue से छह से सात लोगों की मौत हो गई है, लेकिन तेजस्वी यादव जापान यात्रा कर रहे हैं। एक तरफ मुख्यमंत्री से गृह विभाग और दूसरी तरफ उप मुख्यमंत्री से स्वास्थ्य विभाग नहीं संभल रहा।
इंडिया के सीट शेयरिंग की टाइमिंग तय। बुधवार को इंडिया गठबंधन के द्वारा 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर एक बड़ी घोषणा की गई है। दरअसल कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा लोकसभा चुनाव 2024 के लिए सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या होगा और उसे कब अंतिम रूप दिया जाएगा, इसे लेकर ऐलान किया गया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि हम इससे भी देखेंगे, लेकिन पहले पांच राज्यों में चुनाव हो जाने दीजिए। वहीं जब उनसे ये पूछा गया कि क्या पांच राज्यों के चुनाव दो हज़ार चौबीस के आम चुनावों के सेमीफाइनल होंगे, जिस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है। हर राज्य के लिए अलग अलग चुनावी मुद्दे होते हैं, उन्हीं के हिसाब से वोटिंग होती है। उन्होंने कहा कि हमें उम्मीद है कि हम पांच राज्यों में जरूर जीतेंगे। पाक खिलाड़ियों के फिटनेस पर भड़के वसीम अकरम। बाबर आजम के नेतृत्व वाली पाकिस्तान टीम को अफगानिस्तान के हाथों मिली हार के बाद पाकिस्तान के पूर्व कप्तान वसीम अकरम के द्वारा टीम पर जमकर भड़ास निकाला गया है। उन्होंने कहा कि यह शर्मनाक है, 280-290 का स्कोर बढ़ा था और केवल दो विकेट, पिच गीली नहीं थी, फील्डिंग खराब थी। आप फिटनेस स्तर को देखिए, हम इस बारे में बात कर चुके हैं कि पिछले दो साल में कोई फिटनेस टेस्ट नहीं हुआ है। अगर मैं यहाँ किसी का व्यक्तिगत नाम लूंगा तो उन्हें पसंद नहीं आएगा। ऐसा लगता है कि वो रोज आठ किलोग्राम मटन खाते हैं। उन्होंने कहा कि टेस्ट होने चाहिए, पेशेवर रूप से आप देश के लिए खेल रहे हैं और इसके लिए आपको भुगतान किया जा रहा है। मैं मिसबाह के साथ हूं, जब वो कोच थे तब उनका यह तरीका था, खिलाड़ी उनसे नफरत करते थे, मगर यह टीम के लिए कारगर था। फील्डिंग पूरी तरह फिटनेस के बारे में है और यह मैदान पर दिखता है। उन्होंने कहा कि अब हम ऐसी जगह पहुंच चुके हैं जहां हम दुआ करेंगे, अपने मैच जीतने की दुआ करेंगे, अन्य टीमों के हारने का इंतजार करेंगे, तभी हमें सेमीफाइनल में पहुंचने में मदद मिलेगी। रेल कर्मियों की महंगाई भत्ते में हुई बढ़ोतरी। रेलवे बोर्ड के द्वारा 23 अक्टूबर 2023 को All India Railways and Production Units के महाप्रबंधकों और मुख्य प्रशासनिक अधिकारियों को पत्र लिख यह जानकारी दी गई है कि रेल कर्मियों की महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी कर दी गई है। बता दें कि पहले रेल कर्मियों को महंगाई भत्ता बयालीस प्रतिशत मिलता था, जो अब बढ़कर छियालीस प्रतिशत हो गया है, जो कि एक जुलाई दो हज़ार तेईस से प्रभावी माना जाएगा। ऐसे में अब रेल कर्मियों को अगले महीने के वेतन में जुलाई से बकाया राशि के साथ बढ़ा हुआ राशि मिलेगा। इस संबंध में All India Railway Men's Federation के महासचिव शिवगोपाल मिश्रा के द्वारा कहा गया है कि कर्मचारियों को जुलाई से डीए मिलना था, इसलिए इसे पाना कर्मचारियों का अधिकार था। मैं दिवाली से पहले इसके भुगतान की घोषणा करने के फैसले का स्वागत करता हूं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, जलाशय मात्स्यिकी विकास योजना के तहत Bihar सरकार की ओर से कितना अनुदान दिया जाता है? ऑप्शन ए पचास फीसदी, ऑप्शन बी साठ फीसदी, ऑप्शन सी सत्तर फीसदी, ऑप्शन डी पैंसठ फीसदी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सत्तर फीसदी। अगला सवाल, बीते 24 घंटे में प्रदेश में Dengue के कितने नए मामले सामने आए हैं? ऑप्शन ए 250, ऑप्शन बी 260, ऑप्शन सी 300, ऑप्शन डी 350। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 250। अगला सवाल, आज बुधवार की सुबह पूर्णिया का एक्यूआई कितना के ऊपर रहा? Option A 200, option B 220, option C 100, option D 150। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 200। अगला सवाल, आदर्श आनंद Bihar के किस जिले के रहने वाले हैं? Option A Purnia, option B Patna, option C Bhagalpur, option D Gaya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भागलपुर। अगला सवाल, मुख्यमंत्री Udyami Yojana के अंतर्गत चयन होने के बाद राशि कितने दिनों के अंदर आवेदक को दिया जाता है? ऑप्शन ए एक महीने, ऑप्शन बी तीन महीने, ऑप्शन सी दो महीने, ऑप्शन डी चार महीने। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तीन महीने। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गुड़िया कुमार मौर्य, खुशी शर्मा, मनोज कुमार, मोहम्मद फहीम, गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, बाबूलाल मरांडी, सदुल्लाह पलवी, विषम कुमार, जैसिका गुप्ता, मोहम्मद सकीर हुसैन, राजकिशोर महतो, रविशंकर, नौशद अंसारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में सुबह में ठंड की स्थिति कैसी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news। और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।